प्रमकृप से उपस्तित, उत्तर प्रदेश के राज़िपाल और इश्विश्व विद्याले के गुलादिपत, स्री राम नायक जी, प्राविदी के वेग्चिकित्सा शिक्षा मत्री, स्री आस्तोर स्टन्दन जी, चेर्मेन सेंट्रल अब्मिनिस्रेटिटिप ट्राइबूनल, जस्टिस प्रमोट कोहली जी, चेर्मेन युनिवर्स की ग्रांट्स कमिशन, प्रोफेसर बी एस चौहान जी, कुलपती डक्टर आर्शी सूपती जी, अन्य गर्मान अतितियो, शिक्षक गर्ण, अजिकारी गर्ण, अतिति गर्ण, अभिवाव को और प्यारी विद्यार्थियों. आज दिक्षान समारों के इस उसर पर उपस्तिस सभी पदक विजेताओं, सिक्षकों, अन्य सभी विद्यार्थियों, तथा अभिवावकों को मिली बहुत-बहुत बढ़ाई और शुक्ता मना हैं. हमारे देश में लगणों की तहजीब की एक अपनी अलग पहचान है। यहां के सिस्टाचार में सब को आप कहकर संभोजित किया जाता है, इसके पीछे केवल आउट चार्यक्ता ही नहीं है, बलकि यह दूसरे को आदर देने की भावना का परिचायक है। किसी तरह लगणों के लोगों में दूसरी एक तरजीब तैसीब है और उसके तहट पहले आप पहले आप कहने की परप्परा। कभी कभी इसका परिहास भी होता है, लेकिन इसके पीछे भी केवल नफासत ही नहीं बलकि धीरज रखने और दूसरे को प्रात्रमिक्ता देने की भावना होती है। यह अधीर या आक्रामक होने के वज़ाए धायरवान और संबेदन सील होने की तैजीब है। अगर सभी देशबासी लखनो के लोगों की पहले आप वाली तैजीब अपना ले, तो मुझे लगता है कि बहुत सी आपसी बिवहारिक समस्याएं पैदा ही नहीं होगी। और शायत लोग अधिक खुस होंगे। इस लखनोव सहर से बावा साब अमबेटकर का भी एक खास रिस्ता रहा है। जिसके कारण कुछ लोग लखनोव को बावा साब की इसने भूमी भी कहते हैं। बावा साब के लिए गुरु समान बोधा नंजी और उन्हें दीच्छा प्रदान करने वाले बदंद प्रग्या नंजी लखनोव में ही रहते थे। आज से ठीप पंद्रे दिन पहले बदंद प्रग्या नंजी का लखनोव में परिनर्वार हुआ। आज यहां आने से पहले मुझे उनकी पुर्ण स्थली पर जाकर उनके सम्मान में सादर नमन करने का सवभा के मिला। यहां आकर मेरी उन दिनों की भी यादें ताजा हो गई हैं जब मैं राजसवा का सदस्थ था और इस विश्विद्याजय के बोर्ड अफ मैनेजमेंट का सदस्थ भी था। यह बात होगी लगब दो हजार दो और दो हजार की जब उस समय आयता था तो वहां पर यहां पर कोई भी किसी भी प्रकार का इंफ्रास्ट्रक्टर नहीं था केवलेट वाइस चांसलर साफ का आफिस था एक छोटी सी लाइब्रेरी थी तो यह रखता कुछ दस या पंद्रे लोगों का स्टाफ था बैठके होती थी बोर्ड अफ मैनेजमेंट की काम आगे बढ़ा लेकिट जिसको कहते हैं कि जिस हर किसी के मन में एक अकांशा होती है कि जिस किसी पौधे को आपने लगाया हो और आपके सामने जब वो ब्रक्ष के रूप में सामने आता है तो कितनी खुशी होती है और वही आज मैं उस खुशी को आप सब के साथ में साधा कर रहा हूँ आज इस विश्चित विद्या मंदिल परिशन में ऐसा प्रभावसाली इंफ्रास्ट्रक्चर देख कर सच्पुशनों मुझे हार्दिक प्रशन्यता हो रही है इस प्रशन में आमबेटकर भवन और अटल बिहारी बाजपई सभागार के होने से भारत रतन से सम्माने दो महापुर्शों को नमन करने का भी आज मुझे आउसन मिलता है जैसा कि आप सब जानते हैं पूर प्रधान मंत्री स्री अकल पिहारी बाजपई जी को लगनव के लोग सरसद में अपना प्रतने दी चुलका पेशते रहे समाज और राष्ट के नर्वान में उनके महान योगदान के लिए पूरा देश उनका हज़र करता है सहीरोग से जैसा कि मानने राजपाज जी ने उल्लेक किया आज एक और भारत रतन को याद करने का उसर है भारत को उसका वर्तमा सुरूप प्रधान करने वाले लौपुरुस सरदार बल्लब भाई पटेल की आजपूर्णदी थी देश के पहले ग्रह मंत्री एवं उप्रधान मंत्री के रूप में उन्होंने हमारी शासन लवस्ता को एक मजबूत आधार दिया एक करता के राष्ट की ओर से मैं हमकी इसमती को सादर नमन करता हूँ आप मैंसे बहुत से विद्याकियों को बावा साहब आमेटकर के विद्याकी जीवत केविसे में विस्तार से मालूम होगा उन्होंनग प्रिस्ट्रम और निस्ठा के बलपर एक असाधारण विद्यारती के रूप में अपनी ख्याती प्राप्त की थी जिस समय बाबा साहब अमेरिका की कुलंबिया इनिवर्स्टी में अत्यान कर रहे थे उसे कई विद्वान उस विश्विद्याले का स्वर्णे म्यूग भी कहते हैं उस श्वर्णे म्यूग पर डक्टर आम्बेटकर ने विद्यार्थी के रूप में अपनी आमिट छाप छोड़े थी डक्टर आम्बेटकर बहुत कम समय में ही गंभीर और जटल विश्वियों पर अपनी थीसिस पूरी कर लिया करते थे कि उनकी एक बहुत बड़ी विशेष्टा थी और उनके सोद में गहराई भी होती थी जैसा कि बहुत से लोग जानते हैं कि भारत की सम्विधान सभा में अनेक उच पूर्टी की विद्वान मौजूद थे ऐसे विद्वानों से भरी हुई सभा में भी भावा साथ की चर्चा सबसे अधिक विद्वान सदस्थ की रूप नहीं होती थी शायद इसी लिए उन्हें सम्विधान सभा की ड्राफ्टिंग कमेटी का अध्यक्ष चुना गया बावा साथ जैसी विलक्षन प्रतिवास से जुड़े विश्विध्याले की हर चात्र और चात्रा में सिक्षा और नैतिक्ता के प्रति गहरी निस्था होनी चाहिए इस विश्विध्याले में केबल 13 वर्स की उमर में पीस्टी कर रही शुश्मा भर्मा और अंतर राश्टी इस तर पर पुरस्कार पाने वाली निलू शर्मा के रूप में दो नए उदारण मेरी असाधरण बेटियों की सुची में जोड़ गए है बेटियों को आगे बढ़ाने के लिए विश्विध्याले की सराहना करता हूँ बावा साथ भी जीवन के प्रतेक शेत्र में माहिलाओं और पुर्षों की समानता के पक्षिकर थे लेकिन आज जो परणां सामने आ रहे हैं जिन दो बेटियों का मैंना नाम लिया शुष्मा और निरू का और उसके साथ की साथ जो पदक प्राप्त करने वाली बेटियां हैं जिसका कि इमाम हैंजे ने प्रतिसत भी निकाल कर दिया कि 64 प्रतिसत तो मुझे लगता है कि शायद बावा साथ यह आज की तारीम में यहां होते तो शायद उनको लगता था कि उनके सपने तो सपना तो बहुत पहले पूरा हो गया सपने से भी आगे हमारी बेटियां आग सिक्षा के जितने अधिक अवसार उपलब्द कराएंगे उतनी ही तेजी से हमारे देश का विकास होगा है आज हमारा देश विष्व में अक्रिम पक्ति के देशों में गिना जाता है लेकिन कही सामाजिक और आर्थिक पैमानों पर आगे बढ़ते हुए विज्ञान और त आप सब लोग गहराई के साथ सोचेंगे तो ये समझ में आता है कि आपके सिच्छा प्राप्त करने में आपके माता किता परिवार जन शुख चिंतकों के अलावा समाज के अन लोगों और देश ने भी काफी योगदान दिया है इन सब का आप सब पर कर्ज है एक रिन है अ और ये आपको अपने विवेग के अनुसार तै करना है कि आप इस रिन को हमें कैसे चुकाना है मैं समझता हूं कि सबसे पहले आर्थिक रूप से अपने पैरों पर खड़ा होना आप सब के लिए जरूरी है आपके सामने दो विकलत है आप नौगरी कर सकते हैं और अगर आ आप लोग जानते हैं कि सिमाय तै कर दी जाती है आप सबी प्रतिवावान हैं आप सबी में सफलता की अपार संभावनाएं हैं अता यदि आप अपना खुद का काम करते हैं तो आप सफलता की ऐसी उचाहियां चू सकते हैं जिसे अंग्रेजी में कहते हैं इसका इस दलिमि अपना काम करने की संस्कृति और मानसिक्ता इस दोनों को बढ़ावा देने में भी आपको ही पहल करनी होगी इसके सोच में बदलाव लाने की जरूरत है अपना काम करना कितनी बड़ी सफलता दे सकता है इसके बारे में मैं आप सब के साथ एक उदाहरण साजा करना चाहूंगा वाटसप के को फाउंडर ब्रायन एक्टन के विशे में आप सब लोग जानते हों वे नौकरी तूड़ने में लगे हुए थी उन्होंने Facebook और Twitter दोनों ही कंपणियों नौकरी में एं ले थी नौकरी ना मिलने पर वो हतोत साहित नहीं हुए उन्होंने अपनी कंपणी बनाई उनकी इस कंपणी वाटसप को इतनी आधिक सफलता मिली कि Facebook ते उस कंपणी को हासिल करने के लिए जिसने उन्हें नौकरी नहीं देशा है फेस्बुक ने उस कंपणी को आसी करने के लिए 19 मिलियन डालर यानि के लगवग एक लाग भी सजार करोर रुपए ब्राइन एक्टन को दिया है सफल इंटर्परणियोर्स के ऐसे अनेक उधारण है आप नौकरी चुने या रोजगार आपको नैतिक्ता और सिधानतों के राश्ते पर चलते ही बास्तेविक सफलता मिलेगी नैतिक्ता के बिशे में समझाओते कि कोई गुझाइस नहीं होनी चाहिए Relativity applies to physics and not ethics ये कथन विद्कुल सही है मुझे ये जान पर खुशी हुई कि इस विश्व विद्याले ने सामाजिक सरोकार के कई कदम उठाए है एक लोती बेटियों को तथा कुछ गंभीर वीमारियों से ग्रस्क बच्चों को एडमीशन में अलग से आरख्टर देना विश्व विद्याले के आसपास के गाउं को गोद लेना और वहां सिच्छा और विकास के लिए काम करना तता किसानों और जमीन से जुड़े लोगों को विश्व विद्याले के इन्नोविटर्स क्लब से जोड़ना ये सभी सराहनी कार है ऐसे सामाजिक प्रयासों में चात्रों की भागीदारी से उनमें संवेदन सीलता और जिम्मेदारी का एसास होता है यह एक नया विश्व विद्याले है अंतर राश्टी संस्तानों की बेस्ट प्रैक्टिस को अभी से अपना कर आप सब 21 सदी की जरूरतों को पूरा करने में अधिक समर्थ हो पाएगे ऐसी एक बेस्ट प्रैक्टिस है एलूमनाई एसोशेशन बनाना और उन्हें विश्व विद्याले के विकास से निरतर जोड़ कर रहे बिभिन छेत्रों में अनुगों और सफलता प्राप्त कर रहे यहां के बूर उच्छात इस विश्व विद्याले और विद्यार्थियों के लिए अपना योगदान देने के लिए जरूर उत्साहित रहेंगे बावा साहिव आमेटकर के आदर्सों पराधारित इस विश्व विद्याले के प्रतेक विद्यार्थी से यह आशा की जाती है क्यों समानता और नियाए पराधारित समाज के निर्मान में अपना अनुजंतर योगदान देते रहे मैं आज उपाधी प्राप्त करने वाले सभी विद्यार्थियों को एक बार फिर पधाई देता हूँ परिश्व और प्रतिभा के आधार पर पदफ प्राप्त करने वाले सभी विद्यार्थी विशेश पधाई के पाथ है मैं आशा करता हूँ कि अपने जीवन को सफ़ल बनाने के साथ साथ आप नए भालत के निर्मान में अपना अधिक से अधिक योगदान देंगे आप सभी के उज्वल भुष के लिए मेरी हार्दे के शुक्त कामना है धन्नवाद जैए